दोस्तों, मैं आज सिक्सटी सेवन्थ BPSC Mains के लिए जीएस पेपर टू का Guess Questions लेकर आया हूँ। Polity, Geography and economics का Guess Questions लेकर आया हूँ। आप लोगों को मैं इसमें कुछ Guess Questions बताऊंगा जिस जो मेंस में आने की पूरी संभावना है। आप इतना क्वेश्चन अगर कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि आपका GS paper two polity, geography और economics जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और मैं जीएस वन का, अ, Guess Questions पिछले वीडियो में दे चुका हूँ, जो आप देख सकते हैं। तो आइए एक और बात कहना था, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इस जो भी टॉपिक बता रहा हूँ, जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ, अगर उसका आंसर करवाऊँ और, और डिस्कस करूँ और आप लोगों को आंसर प्रोवाइड करूँ, तो वैसा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और आप लोग चाहते हैं कि मैं इसको कंटिन्यू रखूँ तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और मैं सेटअप मेरा आ रहा है तो वो क्या नाम है कि मैं सिक्सटी एथ BPSC के लिए भी प्रीलिम्स कोर्स स्टार्ट करने जा रहा हूँ, जिसमें आपको मैं साइंस, हिस्ट्री और बिहार स्पेशल तीनों सब्जेक्ट पढ़ाऊँगा और इतना करा दूंगा कि उससे आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये मैं गारंटी लेता हूँ। इन तीनों टॉपिक से आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगर मुझे टाइम मिलेगा तो मैं आपको करंट अफेयर्स भी करा दूंगा और अगर ज़्यादा टाइम रहा मेरे पास तो मैं मैथ्स भी आप लोगों का कुछ बता दूंगा, मैथ्स में जो आप लोगों का इतना हो जाएगा कि आप लोग उसको कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं ये Guess Questions कौन-कौन है। तो सबसे पहले हम Polity से शुरू करते हैं। Polity में आपको जो आने के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से तो ये कर लेते हैं तो आपको हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है जो इंडियन पार्लियामेंट, इंडियन पार्लियामेंट के बारे में कि ये सोवरेन है, नॉन सोवरेन है, ये इस बारे में आपको बताना है कि क्या है। तो इसके बारे में आप अच्छे से कर लेंगे तो आपका एक क्वेश्चन जो है इंडियन पार्लियामेंट पे मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फेडरलिज्म हमेशा से इंपॉर्टेंट रहा है, central state relation, federalism India में कैसा है, यूनियन है, फेडरलिज्म, फेडरलिज्म है, तो वो आप देख लेंगे। उसके बाद प्रेसिडेंट रोल एंड पावर, इस वजह से कि प्रेसिडेंट का जो है से क्या नाम है से इलेक्शन हुआ है इस बार प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का, तो चांसेस हैं कि पूछा, पिछले बार भी पूछ दिया था प्रेसिडेंट, लेकिन इस बार भी चांसेस है क्योंकि इलेक्शन हुआ है प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का, तो वाइस प्रेसिडेंट पे भी आप लोग देख लेंगे। उसके बाद आता है फंडामेंटल राइट एंड ड्यूटीज़, तो फंडामेंटल राइट्स में भी देख लेंगे कि फंडामेंटल राइट क्या-क्या है और वायोलेट हो रहा है या क्या हो रहा है। इस पर अभी बहुत सारे फंडामेंटल राइट पे विवाद भी चल रहा है, जैसे हिजाब मैटर वगैरह, तो आने का चांस है। और फंडामेंटल राइट और ड्यूटीज़ में कैसे बैलेंस किया जा सकता है, कैसे, तो इस पर आप देख लेंगे।
डीपीएसपी, डीपीएसपी कैसे वेलफेयर स्टेट बनाने में हमारे मदद करती है और डीपीएसपी के क्या प्रोविजंस है और क्या-क्या इंप्लीमेंट हुए हैं, तो उस पर आप क्वेश्चन देख लेंगे। तो ये आपका पांच टॉपिक इधर हो जाएगा। उसके बाद प्रियम्बल, प्रियम्बल में सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो होता है सोशलिस्ट और सेकुलर। इस पर बहुत सारा विवाद चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में केस वगैरह भी गया है कि, कि ये सब शब्द जो है सेकुलर और सोशलिस्ट ये शुरू से नहीं था कॉन्स्टिट्यूशन में, तो इसको हटा देना चाहिए। इसके बाद role of governor, role of governor देख लेंगे क्योंकि अभी गवर्नर का पोस्ट हमेशा से विवाद में रहा है, इधर तो और ज़्यादा विवाद में रहा है। जैसे पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी ने, जगदीप धनखड़ जब वहाँ के गवर्नर थे तो बहुत सारा दोनों में कन्फ्लिक्ट चल रहा था, तो उस पर देख लेंगे आप। इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन हमेशा से चर्चा में रहता है जब भी इलेक्शन हिंदुस्तान में होता है, तो इलेक्शन कमीशन के रोल को भी आजकल बहुत ज़्यादा ये किया जा रहा है। जब से ईवीएम आया तब तो और फ्री एंड फेयर इलेक्शन पे सवाल उठते आ रहे हैं। डिफेक्शन लॉ, डिफेक्शन लॉ भी आप लोग देख लेंगे क्योंकि अभी रिसेंट जो है बहुत सारा डिफेक्शन हुआ है, जैसे महाराष्ट्र में हुआ है और उसका बिहार में भी सत्ता चेंज हुई है, तो वो देख लेंगे। प्रेशर ग्रुप, प्रेशर ग्रुप से आपको सवाल आने की संभावना इसलिए है क्योंकि किसान का जो आंदोलन हुआ था एमएसपी पर लेकर, तो वो एक प्रेशर ग्रुप है, तो प्रेशर ग्रुप पे आप एक सवाल हो सकता है आए किसान को लेकर। Caste and class in election, तो कास्ट एंड क्लास पे भी बहुत चांसेस है क्योंकि बिहार में जो है वो कास्ट सेंसस की बात चल रही थी, तो कास्ट एंड क्लास इलेक्शन जो है इस बार मुद्दे में है, तो इस पर आप क्वेश्चन कर लेंगे। उसके बाद जुडिशियल रिव्यू एंड एक्टिविज्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि जुडिशियल रिव्यू और एक्टिविज्म में क्या है और कोर्ट जो है ऐसे कैसे रिव्यू करता है, तो उसको आप देख लेंगे कि कोर्ट का क्या इस पर प्रतिक्रिया है, क्या आखिर चल रहा है कॉन्स्टिट्यूशन में, इससे क्या रिलेटेड बातें हैं, तो जुडिशियल रिव्यू को आप देख लेंगे। जुडिशियल ओवररीच तो नहीं हो रहा है, तो ये आप देख लेंगे। उसके बाद कोएलिशन पॉलिटिक्स, कोएलिशन पॉलिटिक्स वही अपोज गया है, जैसे बिहार में अभी पोस्ट कोएलिशन हुआ, प्री कोएलिशन होता है, तो इस तरह से आप देख लेंगे कि इस पर एक क्वेश्चन आने की संभावना है। उसके बाद तो पंचायती राज और अर्बन लोकल बॉडीज़ पे तो रहता ही है सवाल आने का संभावना, तो इसको भी आप कर लेंगे। और आपका बहुत सारा चीज़ ये पढ़ा होगा प्रीलिम्स में, तो इतना वो लगेगा आपको ज़्यादा है, लेकिन आप जब पढ़ने बैठेंगे तो आपको लगभग चीज़ इसमें से आता होगा और पढ़ा होगा। बेसिक स्ट्रक्चर और अमेंडमेंट्स, बेसिक स्ट्रक्चर्स कैसे कैसे डिफाइन किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में और क्या क्या है और कब इसको डिसाइड किया गया था, केशवानंद भारती केस वगैरह, गोलकनाथ, देख लेंगे इसको। चीफ मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर्स का इलेक्शन कैसे होता है, कौन उसको अपॉइंट करता है, उसके पावर वगैरह देख लेंगे आप। उसका रिजर्वेशन ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी को लेकर रिजर्वेशन की चर्चा रही है अभी कुछ सालों में, तो इसको आप देख लेंगे। उसके बाद लास्ट है पॉलिटिशियन, उसका जो पॉलिटिक्स पॉलिटिशियन है उनका क्रिमिनल नेक्सस, उनको क्या क्या मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के तहत आते हैं और क्या क्या करना होगा इलेक्शन के वक्त, तो वो आप देख लेंगे पॉलिटिशियन का क्रिमिनल नेक्सस। अब आते हैं हम लोग ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स सेक्शन में।
तो ज्योग्राफी एंड economic सेक्शन में जो है सबसे पहले मैं कहूँगा कि आप बजट एंड economic सर्वे कर लें बिहार और इंडिया दोनों के रेस्पेक्ट में। अगर ये कर लेते हैं तो आप, मुझे लगता है कि एक सवाल तो इससे हो ही जाएगा और इसमें इससे आपको ये भी फ़ायदा होगा कि जो भी डेटा आपको याद रहेगा तो वो किसी भी क्वेश्चन में आप यूज़ कर सकते हैं। तो डेटा यूज़ करेंगे तो या जो डेटा याद है तो इम्पैक्ट अच्छा पड़ता है, तो आप उसको कर लेंगे। उसके बाद फूड सिक्योरिटी, इस पर बहुत सवाल चल रहे हैं, फूड सिक्योरिटी और क्राइसिस दोनों हैं तो इस पर देख लेंगे फूड सिक्योरिटी और क्राइसिस क्या क्या है, हमारे अभी क्या दुनिया झेल रही है, क्लाइमेट चेंज वगैरह कैसे हो रहा है, तो जिसकी वजह से फूड सिक्योरिटी पे भी प्रॉब्लम आ रही है, तो उसको देख लेंगे। W T O, W T O का क्या रोल है, कैसे वो ट्रेड में, ट्रेड एंड कॉमर्स में हेल्प कर रहा है और इंडिया के रेस्पेक्ट में उसका कैसे क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है, तो उसको देख लेंगे। प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन को भी आप देख लेंगे और नीति आयोग दोनों को देख लेंगे। नीति प्लानिंग कमीशन, कौन कौन प्लानिंग कमीशन आया और कैसे कैसे इम्प्लीमेंट हुआ, तो उसको देख लेंगे। नीति आयोग उसके बाद जो आया तो क्या इसका अप्रोच रहा है तो उसको देख लेंगे। इसी में economic प्लानिंग कैसे की गई वो देख लेंगे। एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर सेक्टर में आप देखेंगे कि एग्रीकल्चर कैसे हेल्प कर रहा है इंडिया के इकोनॉमी को, जीडीपी में, और एग्रीकल्चर में कितने लोग हैं, एग्रीकल्चर कैसे प्रभावित हो रहा है क्लाइमेट चेंज से, मतलब बहुत सारे डिज़ास्टर से, और एग्रीकल्चर में कैसे हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं। इसलिए आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी काम आ जाएगा कि जिससे हमको जो है मैक्सिमम बेनिफिट मिले और एग्रीकल्चर हमारा अच्छे बूम पड़ जाए और फूड सिक्योरिटी का जो प्रॉब्लम है वो हमें फेस ना करना पड़े फूड क्राइसिस का। उसके बाद पॉपुलेशन देख लेंगे आप, पॉपुलेशन में कि पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा जो है तो वो economic ग्रोथ में कैसे हिंड्रेंस है, कैसे बाधा करता है, और पॉपुलेशन से क्या फ़ायदे हैं, अच्छी पॉपुलेशन है, यूथ पॉपुलेशन है, तो इसको भी आप देख लेंगे। उसके बाद पॉवर्टी, पॉवर्टी क्यों इतनी पॉवर्टी है, पॉवर्टी जैसे हमारा ज़ीरो पॉवर्टी जो था इसका यूएन का गोल था ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करने का, उसको कैसे अचीव किया जा सकता है, तो और हो पाएगा या नहीं, तो पॉवर्टी के बारे में और क्यों पॉवर्टी ज़्यादा प्रिवलेंट हो रही है। उसके बाद बिहार भारत में इंडस्ट्री देख लेंगे कि इंडस्ट्री कहाँ कहाँ लोकेट है और रीज़न क्या है वहाँ लोकेशन का, और बिहार में क्यों इंडस्ट्री नहीं है, तो उसके बारे में भी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बिहार में क्यों नहीं हुआ उसके बारे में देख लेंगे। मिनरल्स, मिनरल्स कहाँ कहाँ पाए जाते हैं और कौन कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं और उसके यूजेस क्या हैं मिनरल्स के, वो भी हम लोग देख लेंगे। तो ये आपका इतना टॉपिक हो जाएगा। उसके बाद सब्सिडी, गवर्नमेंट जो प्रोवाइड कर रही है आजकल सब्सिडी का, तो जैसे पब्लिक गुड सब्सिडी है, merit and unmerit good subsidy है, तो इस पर आप देख लेंगे एक क्वेश्चन। तो उसके बाद आप आ जाइए डेमोग्राफिक डिवाइडेंट, डेमोग्राफिक डिवाइडेंट पे एक क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, तो इसको कर लेंगे तो आपका जो है से अच्छा खासा टॉपिक आपका हो जाएगा।
उसके बाद आते हैं हम sustainable development. Sustainable development goal जो है यूएन का, उसको कैसे अचीव करेंगे ट्वेंटी थर्टी तक। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो उसको कर लेना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अच्छे से कर देना है, इससे हमें और इसके इम्पैक्ट और उसके आगे आने वाले इसमें क्या प्रभाव पड़ेगा तो उसको देख लेंगे। Migration and disparity in Bihar, migration क्यों होता है बिहार से लेबर का, लेबर फोर्स का, और तो इस पे देख लेंगे कि वहाँ आखिर इतना क्यों डिस्पैरिटी है बिहार में। उसके बाद monsoon, rainfall, rainfall uneven rainfall होता है, उसके इफेक्ट क्या क्या हैं और उसके फ़ायदे क्या क्या हैं मानसून के, वो भी देख लेंगे। और डिज़ास्टर जो होता है उससे क्या नुकसान हो जाता है हमारे फसलों को, डिज़ास्टर से क्या क्या प्रॉब्लम होती है वो देख लेंगे, और उसको कैसे कोप किया जा सकता है, उससे कैसे बचा जा सकता है, कम किया जा सकता है डिज़ास्टर को, तो वो देख लेंगे हम। M S M E, M S M E sector जो है से देखेंगे कि वो कैसे अभी ज़रूरी है और M S M E sector को क्या क्या ज़रूरतें हैं जिससे वो और इम्प्रूव कर सके अपने फील्ड में। तो एम एस एम ई के बारे में देख सकते हैं, M S M E, small scale industries, इन सब के बारे में हम देखेंगे तो एक क्वेश्चन इससे कर लेंगे। मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट जो है से बहुत ज़रूरी है इसको करना। अभी बहुत सारे प्रधानमंत्री जी ने इसका उद्घाटन भी किया है बहुत सारे मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट का। मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट जो है हमेशा से भारत का जो है उस पर हमेशा से ध्यान दिया है भारत ने मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट पे, तो इसको कर लेंगे आप। और उसके बाद है बिहार जो है पुअर स्टेट क्यों है, तो बिहार पुअर स्टेट क्यों है तो इसके बारे में करेंगे कि हमारा बिहार पुअर स्टेट क्यों है, कि वहाँ पे ध्यान नहीं दिया गया, वहाँ पॉलिटिशियन अपने फ़ायदे में देखते रहे, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें। मिनरल्स वगैरह झारखंड जब अलग हो गया तो चले गए, इंडस्ट्री नहीं है, समुद्र से दूर है, तो इसको आप देख लेंगे। उसके बाद forest, forest contribution in economic development, इसलिए कि फॉरेस्ट रिपोर्ट आई है तो हर दो साल में फॉरेस्ट रिपोर्ट आती है, तो उसको तो देख ही लेंगे फॉरेस्ट रिपोर्ट को आप। और उसके बाद उसका क्या-क्या हमारे इकोनॉमी में उसका कंट्रीब्यूशन होता है फॉरेस्ट का, तो वो देख लेंगे, तो उसका आपको एक क्वेश्चन यहाँ से हो जाएगा। अनइवन डेवलपमेंट, अनइवन डेवलपमेंट क्यों है, कहीं बहुत ज़्यादा है कहीं कम है हिंदुस्तान में, तो उसको देखेंगे। जैसे बिहार में बहुत कम डेवलपमेंट है, महाराष्ट्र में ज़्यादा है, तो वजह क्या है, आखिर क्यों बिहार पे इस तरह से ध्यान नहीं दिया गया, तो ये भी आप देख लेंगे। अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट कितने तरह की अनएम्प्लॉयमेंट है और अनएम्प्लॉयमेंट की वजह क्या है और इसको दूर कैसे किया जा सकता है और क्या-क्या मेथड हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, कैसे साइंस एंड टेक का यूज़ करके भी अनएम्प्लॉयमेंट को दूर किया जा सकता है, तो इसको आप लोग देखेंगे। फिजिकल डिवीज़न इंडिया और बिहार दोनों के रेस्पेक्ट में देख लेंगे कि क्या-क्या फिजिकल डिवीज़न है, से हिम कहाँ कहाँ क्या है, पेनिनसुलर इंडिया, इधर डेजर्ट और ये हिमालयाज़, नॉर्दर्न प्लेन वगैरह देख लेंगे हम लोग। उसके बाद हिमालयाज़ की ओरिजिन और प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बारे में देख लेंगे कि हिमालय कैसे ओरिजिन हुआ और उससे प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी उससे कैसे रिलेट होती है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के थ्रू, तो उसको आप देख लेंगे तो ये आपका हो जाएगा। उसके बाद लास्ट है सॉइल इरोजन। सॉइल इरोजन क्यों हो रहा है और उसके फैक्टर्स क्या हैं, डिफोरेस्टेशन वगैरह उसके फैक्टर हैं और उसको बचाने के लिए हमको क्या करना चाहिए, अफोरेस्टेशन और फर्टिलाइज़र वगैरह जो यूज़ किए हैं। एक और ग्रीन रेवोल्यूशन पे भी आप लोग देख लेंगे, वो मैंने लिखा नहीं है लेकिन देख लेंगे तो सही रहेगा। तो ये सारे टॉपिक्स मैंने GS-2(Polity और ज्योग्राफी एंड इकोनॉमिक्स के बारे में बताए हैं। आप लोग बताइए आप लोग को कैसा लगा। अगर इसमें आप लोग को लगता है कुछ और जोड़ना है और कुछ सुझाव है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और जो मैंने कहा है कि अगर मैं इसका क्वेश्चन वगैरह करा दूं या और वो मैं शुरू करने जा रहा हूं उसके बारे में आप लोग क्या राय देते हैं तो वो मुझे कमेंट करके बताइएगा, तो वैसा मैं फिर आगे प्रोसीड करूँगा। Thank you.